Hello friends, welcome to my YouTube channel Defence Lovers. Friends, very firstly subscribe my channel by pressing this red button and also press this bell icon to get all the notifications of my video. तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स हम फिर आ चुके हैं आपके बीच एक न्यू रिव्यू लेके। हम आज आपको 15 फेब 2021 का airforce एक्स वाई ग्रुप का रिव्यू देंगे अम्बाला का। अम्बाला में चल रहा है जो अम्बाला में जो S M C seven wing में airforce एक्स वाई ग्रुप का medical चल रहा है, तो हम आपको आज 15 फेब का रिव्यू देंगे, तो पूरी वीडियो में बनी रहिए। तो देख सकते हैं आप इस कैंडिडेट का, इस भाई का medical था वहाँ पे, इसे ग्रीन कार्ड मिला है। तो शुरू से देखते हैं। तो मैंने इन भाई को बोला था कि भाई कर दो रिव्यू शेयर, तो इन भाई ने पूरा एक्सप्लेन करके रिव्यू शेयर किया है। तो आप देख सकते हैं, सर 15 फेब को सुबह साढ़े छः पर अम्बाला एसएमसी में हमारा एंट्री हुआ। डॉक्यूमेंट में सिर्फ medical कार्ड ही लिया। तो जिस भाई को भी डाउट रहता है कि डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए medical के टाइम पे, सिर्फ जो आपको medical का का एडमिट कार्ड मिलता है सिर्फ वही वहाँ पे चाहिए, ज़रूरी है और कुछ ज़रूरी नहीं है, ना मार्कशीट ना कुछ वगैरह वगैरह। सबसे पहले हमारा खाली पेट ब्लड टेस्ट हुआ, तो सबसे पहले वहाँ पे ब्लड टेस्ट हुआ, उसके बाद यूरिन टेस्ट, देन खाना खाने को बोला, फिर खाना खाने को बोला, उसके दो घंटे बाद हमारा फिर ब्लड टेस्ट हुआ। Height, weight, eye test, chest, ECG, x-ray, hearing सब चेक हुआ नॉर्मल, सब नॉर्मली चेक हुआ, कोई ख़ास वो नहीं हो रहा है। तो कैंडिडेट्स को घबराने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ का, जैसे कि मैं अपनी हर वीडियो में बता रहा हूँ कि अम्बाला का जो medical टीम है वो काफ़ी कोऑपरेटिव है, बट ईएनटी वाली मैम स्ट्रिक्ट हैं, सबको पॉइंट बना रही है डीएनएस का। तो जैसे कि हमने अपनी प्रीवियस वीडियोस में भी बताया है कि डीएनएस का काफ़ी पॉइंट बन रहा है, अगर माइनर सा भी डीएनएस है तो उसका भी पॉइंट बना रहे हैं यहाँ पे जो वो लेडी मैम है। फिर प्राइवेट पार्ट वाले सर थोड़े स्ट्रिक्ट थे, बट माइनर प्रॉब्लम है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे माइनर प्रॉब्लम को बिल्कुल इग्नोर कर रहे हैं वो, छोड़ के सिर्फ ईएनटी वाली मैम को। फिर दो सर और डीएनएस चेक करने वाली मैम ने बहुत एक्सरसाइज करवाए, जैसे आपका लोकोमोशन चेक करने के लिए, फ्लैट फुट, नॉकनी वगैरह चेक करने के लिए उससे पहले एक्सरसाइज कराई जाती है, जिसमें जंपिंग, पुशअप्स, स्क्वाट्स होते हैं। एक्सरसाइज के जस्ट बाद उन्होंने सब चेक किया, फ्लैट फुट, नॉकनी, बॉल लेग और हैंड बैंड, ये सब चेक हुआ और स्वेटी पाम भी चेक हुए। और काफ़ी कैंडिडेट्स का डाउट रहता है कि टेढ़ी मेढ़ी उंगली से भी कोई दिक्कत है क्या, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे उन्होंने क्लियरली बोला है कि फिंगर टेढ़ी मेढ़ी भी चेक हुआ।
इस सब के बाद हम फ्री हुए और मैडम सर रूम में एनालाइज कर रहे थे। उसके बाद एनालाइज किया मैम ने और सर ने जो डॉक्टर थे वहाँ पे, और इन्होंने लिख रखा है कि बीच बीच में कुछ चेस्ट नंबर को बुला रहे थे जिनके पॉइंट में डाउट था। जैसे कि मैं बोल रहा हूँ आपको कि वहाँ का स्टाफ काफ़ी कोऑपरेटिव है, तो अगर किसी की ईसीजी, बीपी, ईएनटी वगैरह जिसमें भी डाउट होता है, जिसका पॉइंट बनता है, तो उसे वो बुला के एक बार और चेक कर रहे हैं। तो उन्होंने चेक किया। यहाँ पे आप एग्जांपल देख सकते हैं कि इनका भी ईसीजी नॉर्मल नहीं आया था, इन्हें भी दोबारा मौका मिला और इनका क्लियर हो गया। ये बोल रहे हैं सर मेरा ईसीजी नॉर्मल नहीं आया था, बट दोबारा मौका दिया तो मैंने पानी पिया और क्लियर हो गया। देखो आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना कोऑपरेटिव स्टाफ है, नहीं तो इनका पॉइंट बन जाता बिना बात के। सर मैडम ने मुझे डीएनएस में पॉइंट दे दिया बट बाद में क्लियर कर दिया, माइनर था। देख लो आप यहाँ पे कि इन्हें पहले डीएनएस में पॉइंट बता दिया था, फिर इनका क्लियर कर दिया क्योंकि काफ़ी माइनर था। और finally he got green card. <clears throat> बहुत खुश हूँ सर। तो टोटल 45 में से 44 परसेंट थे, 12 को ग्रीन कार्ड मिला है। तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी कम ग्रीन कार्ड मिल रहे हैं, बट स्टाफ काफ़ी कोऑपरेटिव है। तो अगर आपको कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछें, मैं इनसे ज़रूर क्लियरिफाई करूँगा वो क्वेश्चन। और अगर आपको किस, किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए हो तो वो भी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी करें। और अगर आपको कोई भी इनसे क्वेश्चन पूछना हो, जिसका भी भाई का medical हो अम्बाला में, तो ज़रूर क्वेश्चन पूछे। और जो आई विज़न का अम्बाला कैंट में चार्ट है जिससे आई चेकअप हो रहा है, तो मैंने उसके ऊपर भी एक वीडियो बना रखी है। मैंने एग्जैक्ट वही चार्ट अपनी वीडियो में दिखा रखा है, तो आपको अगर वो वीडियो देखनी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। और वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और मिलते हैं अगली वीडियो में नए रिव्यू के साथ। Good bye.